आलू सी टिके के पकोड़े हमारे रेडी हो गए हैं अमीड करती हैं आपको पूर पसंद आएंगे मैं आपको चेक करवाती हैं कितने क्रिस्पी बने हैं हमारे यह देखें आपकोड़े आपकोड़े तो चलें स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आलू लेंगे यह तीन मीडियम साइस के आलू है जिसको मैंने मेश करके रखिया है अब इसमें सॉल्ट आलेंगे सॉल्ट के टेस्ट डालें एक चुछाई चमच कुट्यू लाज मरिस डालें बना कुटा जीरा डालें एक चमच बुना कुटा जीरा डालें एक चमच और धनिया डालें हमने एक चमच बुना कुटा वो भी हरा धनिया और हरा पुदीना डालें इसमूँ आफटी के स्पून चाज मसाला डालें अम्चू पाउडर डालें आफटी स्पून अब इसको मिस करनें मसाला हमने मिक्स कर लिया आलू का अब हाथ पर थोड़ा सॉय लगाएंगे इस तरीके से टिकियां बनाने नहीं अलू की टिकिया हमारी बन गई है अब हम बेशन का बेटर बनाएंगे दो काफ हमने बेशन लिया है अब उसमें एक चताई चमाज कुटी लानवेस दानेंगे हल्डी एक चताई चमाज डालें सार्टिटेस दाने मीठा सोडा डालें एक पिंच थोड़ा सा जीरा डालें साबस अब उसमें पानी शामल करें बेशन हमारा रेडिय इस तरीके से बनाना है अब इस तड़ाई लिए उसमें और डालें ओल को गरम होने दें तुरा सा गरम तेल निकाल कर बेशन में डालें और मिक्स करें अब आलू की टिकी को बेशन में डिक्सर के तलते जाएं तारी आलू की टिक्यां डिक्सर के बेशन में डालते जाएं होगें मीडियम फ्लेम पर इसको पकाते जाएं तिक्यां मरी फ्राय हो गई है अब हम गेस को आई फ्लेम पर रखेंगे अगर आप फ्लेम पर रखेंगे तो इसक्यां अपना शारा और शोटी जाएंगे अब इसको निकाल जए अब इसको दूसरी टिक्यां भी इसमें डालते जाएंगे अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करें अगर आपको हमारी रेस्पी पसंद आ रहे हैं तो उसको लाइक करें कमेंट करें अब और अपने प्रेंस में शेयर कर देंगे इसको भी लोग फ्लेम पर बनाना है सारी टिक्यां हमारी बनती जाएं सारी की सारी लोग फ्लेम पर ही इसको टरन करते जाएं अलो की टिक्यां को लोग फ्लेम पर फ्लेम करना है और साइड़ें भी चैंज करते जाएं पर फ्लेम को हाई करें ताके टिक्यां अपना अवज शोड़ दें यह देखें कि सम्प्यारा कलर आ रहा है इसको निकाल दें इसी तरह हमारी सारी रेडी हो जाएंगी तो हम आपको फाइल दिखाएंगे अलू सी टिक्यां के पकोड़े हमारे रेडी हो गए हैं अमीद करत पसंद आएंगे मैं आपको चेक कर लाते हूं कितने क्रिस्पी बने हैं हमारे यह दकी